मध्य प्रदेश में एक बार फिर से सियासत गर्माई हुई है क्यों चुनाव से पहले एक बार फिर से लाडली बहना योजना पर सियासत यहां हाई हो चुकी है तो इस सियासत की वज़ा है महिला एवंबाल विकार्स वेबार्स का एक पत्र दरसल महिला एवंबाल विकार्स वेबार्स वेबार्स ने सभी जिला कारिक्रम अधिकारियों को एक पत्र जारी किया जिसमें पात्र लाडली बहना योजना की सभी महिलाओं की लिस्ट आठ जन्वरी तक बैंकों को भेजने के निर्देश दिये गए ताकि 10 तार मेडिया पर लिखा है कि योजना के पात्र और अपात्रों की छठनी शुरू हो चुकी है उधर कॉंग्रस नेता केके मिश्टा उनके बयान का समर्थन करते नजर आए बीजेपी प्रवक्ता डॉक्टर दुर्गेश केसवानी ने पलटवार किया और कहा कि हार से कॉंग्रस कॉंग्रिस पार्टी जब योजना लागू की गई थी उस कथन पर आज भी कायम है हमने तब भी यही कहा था कि 18 साल तक जिन मुख्यमंति जी को या जिस तत्काली सरकार को लाडली बहनों की याद नहीं आई थी अब चुनाओं के चार महा के लिए यह सिर्फ चुनावी जुमला है और वो शने शने स्थापित भी हो रही आशन का हमारी पाल्यावन चुनाओं के बाद यह योजना पूरी तरह खत्म हो जाएगी और पैनिक क्रियेट करने का काम कर रहे हैं लाडली बहना योजना के बारे में चिंता करने का काम कर रहे हैं मुझे रखता है कि आपको चिंता करने की जरुवत नहीं तो इस मामले में कॉंग्रिस का आरोप और बीजेपी की सफाई आपने दोनों सुन ली कॉंग्रिस का अपना दावा है और बीजेपी का अपना लेकिन चुनाव से पहले लाडली बहना योजना के नाम पर सियासत आखिर क्यों जबकि विधान सभा में तो मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन याताओ ये खुद साफ कर चुके हैं कि प्रदेश की कोई भी योजना बंद नहीं की जाएगी चलिए आपको एक बार फिर से सुनवाते हैं सियम ने विधान सभा में क्या कहा था तो लेटर एक तरफ जारी किया गया और उसके बाद योजना पर सियासत शुरू हो गया कॉंग्रेस और गीजेपी दोनों एक दूसरे पर हमलावर हैं चलिए महा डिबेट के आज के सवालों पर डालते हैं एक नज़र तो पहला सवाल ये है कि चुनाव से पहले लाडली बहना पर सियासत आखिर क्यों हो रही है लोग सभा का चुनाव होना है और उसके पहले लाडली बहना पर फिर सियासत दूसरा सवाल हार की बॉकलाहट है या फिर ये भ्रम पहलाने की कोशिश कॉंग्रेस की तरफ से की जा रही है आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा है क्या बॉकलाड के चलते किया जा रहा है या फिर भ्रम पहलाया जा रहा है योजनाव की आडल में कॉंग्रेस का क्या इसके पीछे कोई बड़ा खेल है ये भी बहुत बड़ा सवाल है किया एक बड़ा खेल खेल रही है कॉंग्रिस योजनाओं की आड़ में खास तोर पर लाटली बहना योजना को ले करके और आये इसे मुद्दे पर करते हैं चरचा हमारे साथ जिड़ चुके हैं अरे खास मेहमान डॉक्टर गृरेज शेख बीजेपी प्रवकता हमारा साथ जुड़े हुए हैं humanity दृटर गृरेज शेख आपका स्वागत है मनीश गुप्ता राजनितिक विश्लिशख हमारा साथ मनिश जी बहुत स्वागत आपका फिरो सिद्धी की कॉंग्रेस प्रवक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं और साथ ही में जुड़ी हैं डॉक्टर वंदनाम, मिश्रा आप समाज से भी हैं आपका भी बहुत स्वागत हैं और धननजय प्रताप सिंग वरिश्ट पत्रकार की तोर पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले कॉंग्रेस से जानने की बारी है कि कॉंग्रेस को अखिर ऐसा लग क्यों रहा है कि योजना बंद होने वाली है हम तो पहले से कह रहे थे लेकिन उसके पहले बीजेपी की क्या सफ पर पना इस पर चलूरूप से कहा है कि सारी योजना चालू रहेंगी इंक्लूडिंग लाली बहना योजना तो कोई उसमें संसरो की नहीं होती तो जो चीज विधान सभा की पटल पर कही गई है वो लिखी गई है तो यह तो लिखे तो बात है और प्रदेश के मुख्य मंतरी ने सदन में कहा है अब कॉंग्रेस क्यों कर रही है कि कॉंग्रेस की आदत है भ्रहम फैलाना धोखा देना और इस पर कारकी बाते कर रहा है फिर अभी आप पुछेंगे मुझे कि फिर यह लेटर क्यों निकला आयुक्त के तरफ से देखिए आगर आप वेबसाइट को खोल के देखेंगे जो लाडली बेहना की सरकारी वेबसाइट है तो उसमें पात्र पात्रों का मेंशन है जिसमें सबसे पहली जो पात्र टेक्स पेई नहीं होना चाहिए तो यह जो चीज़ें है ना वो तो डेफिनेटली है अब कोई यदि राजिस्थान की महिला कोई उत्तर प्रदेश की महिला ने भी अपलाए कर रखा है तो हम क्यों देंगे यह मद्धि प्रदेश की बेहन बेटियों के लिए योजना है त प्रदेश सही जान लेते हैं फिरो सिद्धिक साब क्या कहेंगे सुन लिया आपने देखिए जो भारती जंता पार्टी जलेवी यह बनाने का प्रयास कर रही है यह सब को सबज में आ रहा है पहली बात यह कि राज़ेपाल के अभी भाशन के में मुलाडली बहना योजना क जिक्र नहीं था जो राज़पाल का भी भाशन होता है वह सरकार का पत्र होता है जिसको राज़पाल महोदे के मुख से निकाह मुख से आहा आगे वाता है और सदन के पठल पर रखा जाता है हम लोर्ड़ एक बात जबही राम निवास रावाज जी और अमंग सिंगार जी ने इसको लेकर सरकार से प्रेश्ण पूछे, सरकार गोल-मोल बात करती रही और गोल-मोल बात करते हुए बाद में मुख्यमंतरी ने ये नहीं कहाँ सदन में कि सब लाड़ली बेहना योजना जारी रहेगी, उन्होंने का सभी योजना आं चारी रहेंग तो उसमें लाड़ी भी आया है वंबाल विकास विवाग की जो साहिका है सवाल सुन लीजिए सुन लीजिए जब राजपाल महुदे के अभी भाशन में आना चाहिए थी वो जब सारी योजनाओं का जिकर आया तो लाड़ी बेना क्यों गायक थी उसमें हम तो यही सवाल पूछ रहें कि क्यों आप क्या राजपाल महुदे को अंधेरे में रखकर इस योजना को चलाना चाहते थे नमबर एक नमबर दो बाद जब यह आया कि साहिका हैं आंगनवारी साहिका हैं उनको लेकर एक आदेश जारी हुआ फिर उमंग सिंगार जी ने इस मामले को उठाया तो सरकार ने वो आदेश वापस ले लिया आज यह तीसरी नई गटना हो गई है कि इसमें पात्र हो अपात्र की सूची मांगी जा रही है तो सरकार इस पश्ट वक्तववे दे माननीय मुक्यमंत्री जी इस पश्ट है क्या उसमें इसको तीन हजार रुपे किया जाएगा हम विपक्ष जो है बिलकु सटीक और सीधी बात सुनना चाहेता है और यह पात्र अपात्र की सूची क्यों डाली गई कि विपक्ष की बातों में कितना दम नजर आता है विपक्ष कहता है कि राजजिपाल का भी भाशन हुआ लेकिन इसका जिक्र नहीं हुआ विपक्ष ये भी कह रहा है कि यह जो पत्र है कहीं न कहीं कंफ्यूजन क्रियेट कर रहा है मनीश जी क्या समझ रहे हैं आप इसको देखते हुए कैसे देख रहे हैं इसको यह जो बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री ने तो साफ कहे दिया था सदन के भीतर कि कोई यूजनापन नहीं होगी लेकिन फिर भी कॉंग्रेस को डाउट हुए पुनीद भाई जब से मद्द्वर्देश में कॉंग्रेस चुनाब हार गई है अब उनके पास कोई ऐसा बेसिस नहीं बचा है जिसके लिए वो कोई बज क्रियेट करें राहुल गांदी जी को भारत जोडो निया यात्रा शुरू करनी है और मद्द्वर्देश से कोई पोज क्रियेट करो बिए जिसके कुछ गलत हो रहा है ताकि में ile मुक्षि मंत्री करद दो कोई और नहीं होगी नहीं होगी तो कई जाहुल-गांदी जो यात्रा कर रहा है विश्टिफिकेशन देखने करने के लिए बिल्कुल ताकि वो निया यात्रा की बात करे ना अब राज्जिपाल ने अब राज्जिपाल का जो काम वो कर रहे हैं जो काम मुख्यमंत्री का सरकार चलाने का मुख्यमंत्री कर रहे हैं, उनके अभिवाशन में क्या रहा क्या नहीं रहा, उचसे अगर उनने कोई बात अभिवाशन में नहीं बोली तो वह प्रूब नहीं होगा, अगर मुख्यमंत्र, और फिर दस्तारी तक अबेट कर क्या वाकई में कॉंग्रिस कोई confusion create करने की कोशिश कर रही है इस योजना की आड़ में ये क्योंकि सामने लोग सबाद चुनाव है तो कोई ने कोई मुद्दा चाहिए अभी गर्मा गर्म होना चाहिए ऐसा कि मुझे लगता है कि यह जो मैं अभी आपके आपकी स्टूरी देख रहा था और पूरी बहस सुन रहा था मुझे लगता है कि confusion वाली बात नहीं है दरसल देखिए बात आप यह देखिए कि योजना है जो सरकार सुरू करती हैं कभी कोई योजना को बंद नहीं किया जाता है उनीस तो पचासी चौरासी में जब अरजुन सिंग मंत्री थे तो उनने बीस सुर्ट्री कार्कम किर्यानवन कमिटी बनाई थी और उसमें तमाम नियम कानूर बनाए थे योजनाय बनाई गई थी वो आज भी जारी है अब यह अलग बात है कि मवजूदा सरकार उसको कितन पर निर्भार करता है बजट एलोकेशन मुझे लगता है कि लाली बहना हां बिलकुल बिलकुल निश्चित तोर पे बजट लोकेशन आप देखिए जब लाली बहना योजना सुरू की गई थी तेब आठ है कर आठ कर आठ आठ हजार करोड रुपए का प्राउधान किया ग पैट्रिता को और थोड़ा कटिन बनाया है जा सकता है या जो पीछे हैं आठ देखिए बाईस हजार करोड रुपए का पुनी साल भर में खर्चा है आप बाईस हजार करोड रुपए का अदेखिए कि बजट का कहीं दूसरी जगए उपयोग किया जाया है तो बागी सरकार को बागी विखास कालक के लिए बिजट की विए उस्था करना है तो ऐसी स्थिति में कुछ न कुछ तो सरकार बीच कर रास्ता निकालेगी इस योजना से फाइदा कितना पहुंचा और अगर इस पर जो कॉंग्रिस डाउट घता रही है इस पर ऐसी पर स्थिति बनती है तो क्या नतीचे हो सकता है देखिए कोई भी योजना कारगर होती है तो निश्यत रूप से फायदा मिलता है और महिलाओं की इस्थिति अगर गहराई में जाकर जमीन इस तरह से जाकर देखे तो बास्तों में बहुत दैनी है जब महिलाओं के हाथ में पैसाँ होगा तो निष्टर अर्बसे इन में एक ने लेने की शम्ताँ होगी उनसे परिवार का संचालन होगा और जिन महिलाओं के लिए यह है है यह उन महिलाओं के लिए है जिनके हाथ में पैसा नहीं है क्योंकि निश्चे तो उसमें लिखा हुआ है सीधा कि वाय करदाता नहीं हूं मैं तो यहां पर एक तो राजनेटी स्टंड है तो यह तो कुछ ना कुछ उनका चलता रहा है क्या मैं राजनेटी से यहां कोई सरुकार नहीं रखती है कि यह उजनाओं को हमें बढ़ चड़के सहयोग देना चाहिए और इस तरह कि यह उस आम जन तक पहुंचती है अगर वह आम जनी स्वस्त व रक्षित नहीं है तो जैसा कि हमारे पुस्पन जी ने कहा तो विकास कहा किस के लिए विकास होगा पहले तो हमें व्यक्ति स्वस्त चाहिए पोशित चाहिए तब उसका विचार विक्सित होगा तब देश विक्सित करेगा तो यह विकास यत्रा भी तो वहीं से शुरू हो तो इसमें भी मुझे नहीं लगता कि कोई डाउट किसी को करना चाहिए पात्रता परिक्षन कर लेना बहुत अच्छी बात है। दस तारिक कोई राशी जारी करनी है। इसलिए आठ तारिक तक आप नाम पहुचा दीजे। दूसरी बात ये 31-31 योजनाओं में पैसा नहीं जा रहा है महिलाओं से संबंदित पैसा नहीं जा रहा है। विकलांग योजना हो मूकबदीर योजना हो सामाजिक पेंशन योजना हो व्रद्दा पेंशन योजना हो यह सारी योजनाएं बंद पड़ी है अगर सरकार के पास मुकंबल बजट है तो उसको मुकंबल बजट पर बात करनी चाहिए थी और अब राजपाल मौदे के अभी क्रियेट करना है हम तो यह कह रहे हैं 26 तारिक सुकून में रह सकते हैं मोहन यादाव जी उसके बाद हम 3100 रुपे धान के 2700 रुपे गयों के 3000 रुपे लाड़ी बेना के साले 400 रुपे सिलेंडर के जीतू पढ़वारी जी ने कह दिया कि 26 तारिक के बाद आप मैदान में आ जाएंगे हम तो उसके बाद हम सरकार का नाक में दम करने वाले हम सहब को इस तरी के सरकार की नाक में दम करने वाले हम तरफ से और क्या कह रहे हैं आपने सुनी लिया लेकिन गुल्रेज शेख जी ये तो लिस्ट पहले से तयार थी क्योंकि पैसा तो जा रहा था साथ माईनों से पैसा जा रहा है आखिर क्या इस बात की चिंता महिलाओं को उन हित्गराहियों को करनी चाहिए कि एक बार फिर से की स्कूरूटनी तो नहीं होने वाली इस लिस्ट की कौन पात्र है कौन अपात्र भी इसमें शामिल हो गया क्योंकि इसके पहले तो सभी पात्र जो है उन्हीं को पैसा मिल रहा था देखिए वैसा भी ये मोधी और मोहन की सरकार है सारी चीज़े ट्रांसपरेंसी से होती है कोई दबी जुपी बात नहीं होती आप एक काम करें वह मैं आपके दर्शकों को कहता हूं कि जो मुख्यमंती लाडली बहना योजना है उसकी वेबसेट को खोले उसमें कितनी एप पत है और जिनके खिलाफ किसी ने किसी में किये उसका भी नंबर मिलेगा आपको कि कि दो लाग के आसपस कम्प्लेंस आई है कि आपात रहें तो क्या उनकी स्कुर्टनी नहीं होना चाहिए क्या उनको देखा नहीं चाहिए क्या आप ये चाहते हैं कि एक महिला जो बहुत खर से जो बहुत पैसे वाले परिवार से हैं जिसके खुब की जौब है जिसके पर्स में पैसा रहता है चाहे उसको पैसा दिया जाए जाया जाए जो जो प्राइस किया गया है जो जो भी पातर है और पातर की सूची बिलकुल वेबसाइट पर आप गज़ेसे ही नीचे जाएंगे इस पष्ट रूप से लिखी हुई है वो इस पष्ट लिकिए है यहाँ कुछ उसे मामले सामने आए है बाइसाब जहां उत्तर प्रतेस से और या राजिस्तान से भी महिलाएं लाब ले रही है तो उनको रोकना ज़रूरी है जहां तक बात कर रहे हैं आप कांग्रेस की कांग्रेस सवाल उठा रही है तो पहले आपने वोट ले ले लिए उनको कह रहा है आप आप रहे हो तो सुप्रीम कोर्ड आफ इंडिया पे भी लगातार करी जा रही थी और कांग्रेस कह रहे ही कि 26 habrik का इंतजार कीजिए उसके बाद 3000 उठार के हम बात करने वाले हैं आपको क्या लग रहा है अभि कांग्रेस यह चे कह रही थी कि हम नाक में दम कर देंगे यह बात कांग्रेस के intent को बताती है यह कहती है कि इन्होंने एक कंस्ट्रॉक्टिब विपक्ष की भूमे का निभानी नहीं है इनको सरफ सत्ता पक्ष को परेशान करना है क्योंकि यह अभी तक इस सच को श्वीकार नहीं कर पाए लोगों ने देश को विवाजित कर दिया डिस्ट्रॉय कर दिया उससे कंस्ट्रॉय कर दिया किसे सकते हैं फिरोजी नुस्तुरा रहा है तो हम आपकी नाक में दम कर देंगे दोबारा कह रहा हूं लेलोगा मोहन सरकाती ये अधान अगर आगे बढ़ना है आगे बढ़ने से रोकना है बसला यह नहीं आगर कुछ काम ठीक ना करे तो उसको कीच के काम कराना है नहीं बसला यह है पूरा समय दिया है सरकार का सरकार को मोधी की गारंटी पूरी करो तेलंगाना में कॉंग्रेस की सरकार है पूरी की आप की नहीं कर रहा है इस काम को मोधी की गारंटी अपनी करो आप ने जो पूरा की नाक में दम वाकर लगेंगे और आप तो मजबूर करतेंगे पार्टी जनता पार्टी को यह करना पूरेगा तो सवाल यह भी उठा है क्योंकि पूर्वसियर शिवराद सिंग चौहाइं मल्चों से कहते हुए नजर आए थे कि अभी हम अजाद दे रहे हैं फिर साले बारा सो करेंगे फिर धीरे करके इसे तीन हजार तक ले जाएंगे आप सीधे तीन हजार पर आए प्रश्वराद सिंग्जी ने पारती जंता पार्टी के नेता हो यह थीन अजार रुपे आप पहना गुझा आप पहना है थी के पीजार रुपे दीजिए खिसानों को 3100 रुपे दीजिए दीजिए न दान देर देर लाग मैट्रिक टन सरकार खरीच चुकी है तो किसानों तो एक तीस सो रुपे क्यों नहीं देते बकाई के, क्यों आप एकीस सो पचास रुप रही दे रहे हैं उनकों, हम पो सवाल कर रहा है, आप आप ने जो वाइदे किये थे वो पूरे करिये, चीक है, डॉक्टर बंदरा मिश्रा, हमारे साथ समाथ से भी जो है, वो जुड़ी और कंटीनियूटी के साथ इसको धीरे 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 करके आगे बढ़ाने के बाद जो शिवरात सिंग चोहान भी कह चुके है, जी जी बिलकुत सही है कि अभी जो मिल रहा है, उसको चलने दीजिए, फिर आपका बज़ट जैसे जैसे बढ़ता है, जैसे बज़ट आता है, उसको आगे बढ़ा सकते हैं, लेकिन जी बिल रहा है, उतनी आवशकता उनको है, हलांकि तीन हजार रुपे अगर महिलाओं को मिल जाता है, तो वास्तों में जिस जमीन तक ये चीज जानी है, जिस योजना जिस उद्देश से वनी है, वह लाव उनको मिलेगा, जमीन पर क बहुत माहिने रखता है उस परिवार को, वह परिवार अपनी पूरा बहरार पोशन कम से कम भोजन गए, अपन उनका चल सकता है, जीवनी अपन अच्छे से चल सकता है, तो इस तरह से ये योजना जो भारत जैसे देश में जिनकी आवशकता है, तो ये बनी रहना चाहिए भले इसके लिए अब इस राशी दी जा रहे है, और धीर दीर इस राशी को बढ़ा दिया जा है, धनन जै प्रताप जी ये कह रहे थे, वरिश्च पतकार जो कह रहे थे, उनका ये कहना है कि भाई इतना पैसा आप अगर इस योजना में लगा रहे हैं, तो आपके पास आय कितनी है, आप इतना खर्च तो कर रहे हैं, लेकिन फिर कैसे बैलेंस करेंगे आप, क्योंकि नोट छाप चापे तो नहीं जा रहे हैं, जनता से टेक्स लिया जा रहा है, जनता को दिया जा रहा है, ये बहुत अच्छा प्रशन है, का जवाब देना चाहूंगा, मैं प्रदेश की जो स्ट्रेट जीडीपी है, उसमें विस्तार जो हो रहा है, सत्रा दिसंबलर, तीन प्रतिशत के हिसाब से हो रहा है, ये बात डॉक्टर गुलरेश रहे हैं, ये वर्ल्ड बेंक और इंटरनेशनल मोनिटरी फंड कह रहा है, मतलब भारत की जो विकासदर है, उससे लगभग दुगी में विकासदर मधिपरदेश राज्य की है, मतलब हम ट्रैजिंग इंजन हैं आज के समय, तो हमारे पास परियाप्त साधर है, हमारी आए बढ़ती जा रही है, और हम और भी यहाँ पर ऐसे चीज़े ला रहे हैं, चाहे सर्विस बेस्ट इंडस्ट पुनिट जी, आप मुझसे पुछ रहे हैं अट जी गेतु पुनीट जी मैं आपने पुछा योजना का प्भवी सी क्या रहनेए वाला है, तो मुझे लगता है कि योजना तो संचालित रहेगी इसमें कोई सशक की बात नहीं है, लेकिन पातरता और अपातरता की जो छटन रहे हैं तो थोड़ा सा मैं आपके माध्यम से उनसे यह भी सवाल पूछना चाहता हूं कि अगर योजना बहुत ज्यादा लाप्रद है सामा जी को थान की है तो क्या इस योजना को पूरे देज़ भर में लागू किया जा रहा है क्या उनके पास सवाल का जवाब है क्या ठीक है गुल्रेज जी शॉट में बिल्कुल शॉट में हाँ यह ना पुलिज जी एदि कोई हमारा राश्की प्रिवक्ता होता तो यह इस पास का जवाब देता आप भी समझते हैं कि मैं इस चीज़ के लिए नहीं हो अग्दार नहीं है इसका जार देने के लिए ठीक है लेकिन एक सवाल तो खड़ा करके आप जा रहे हैं ठीक है सवाल तो खड़ा किया ही जा रहा है यहां पर कि क्या इसे नेशनल लेवल पर लॉंच किया जाना चाहिए